varn-vichar, phonology. बच्चों, जब हम पुस्तक शब्द का वर्ण विच्छेद करते हैं तो प, उ, स, त, अ, क, अ बन जाता है। ये जो वर्ण आप देख रहे हैं, हम उनके टुकड़े नहीं कर सकते। इसका तात्पर्य है कि वर्ण bhasha की सबसे छोटी इकाई है जिसके टुकड़े नहीं हो सकते। वर्णों के प्रकार। वर्ण के प्रकार: स्वर vowels, vyanjan consonants, swar vowels। hindi में इनकी संख्या 11 होती है। इनकी सबसे बड़ी विशेषता यह है कि इनका उच्चारण बिना किसी अन्य वर्ण की सहायता के किया जाता है। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ। vyanjan consonants। hindi में इनकी संख्या 33 होती है। इनका उच्चारण करने के लिए स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है। इसके अतिरिक्त 4 संयुक्त व्यंजन होते हैं। सूत्र: कवर्ग क, ख, ग, घ, ण। च वर्ग च, छ, ज, झ, ञ। ट वर्ग ट, ठ, ड, ढ, ण। त वर्ग त, थ, द, ध, न। प वर्ग प, फ, ब, भ, म। य, र, ल, व। अंतस्थ व्यंजन संख्या 4। श, ष, स, ह। ऊष्म व्यंजन संख्या 4। क्ष, त्र, ज्ञ, श्र। संयुक्त व्यंजन संख्या 4। अंग, अनुस्वार और अह अनुनासिक भी स्वरों की सहायता के बिना नहीं बोले जा सकते हैं, इसलिए ये स्वर नहीं है। इन्हें अयोग वाह कहते हैं।
अनुस्वार को उच्चारित करते समय ध्वनि नाक से निकलती है तथा अनुनासिक अर्थात चंद्र बिंदु को उच्चारित करते समय ध्वनि मुख और नासिका से निकलती है, जैसे चंद, चांद। संयुक्त व्यंजन। दो या अधिक व्यंजनों के मेल को संयुक्त व्यंजन कहते हैं। चार मूल संयुक्ताक्षर हैं क्ष, त्र, ज्ञ, श्र। क, श, अ, क्ष। त, र, अ, त्र। ज, य, अ, ज्ञ। श, र, अ, श्र। र या रेफ के प्रयोग अलग अलग रूपों में होते हैं। शर्म, श, अ, र, म, अ। कर्म, क, अ, र, म, अ। र पदेन का प्रयोग अलग अलग रूपों में किया जाता है। क्रम, क, र, अ, म, अ। ग्रह, ग, र, अ, ह, अ। ड, व, ट जैसे व्यंजनों में पदेन र इस प्रकार लगाया जाता है। राष्ट्र, र, आ, श, ट, र, अ। ड्रामा, ड, र, आ, म, आ। री की मात्रा तथा पदेन र का प्रयोग। श्रृंगार, गृह, मृग, इन शब्दों में री की मात्रा है। श्रम, निद्रा, भ्रम, इन शब्दों में पदेन र व्यंजन अर्थात पदेन र का प्रयोग है। संयुक्त वर्ण, मक्खन, बच्चा, पक्का, पट्टी, इनमें क, ख, च, क, ट संयुक्त वर्ण है। मात्रा, वोवल साइन। दी गए चित्रों के नाम को पढ़ें। खाट, आ, हिरन, ई, पीली, ई, गुलाब, उ, मूली, ऊ, गृह, री, केला, ए, पैसा, ए, मोर, ओ, नौका, औ, नोट: अ की कोई मात्रा नहीं होती क्योंकि अ सभी व्यंजन में मिला रहता है। र में उ तथा उ का और श में री का संयोग यानी मात्रा इस प्रकार लगती है। र, उ, रु, गुरु। र, उ, रू, रूपवती। श, री, श्री, श्रृंगार।
वर्ण विच्छेद। शब्दों के स्वरों एवं व्यंजनों को अलग अलग करना वर्ण विच्छेद कहलाता है।
जैसे किताब, क, ई, त, आ, ब, अ। चीनी, च, ई, न, ई, चूहा, च, उ, ह, आ, टोकरी, ट, ओ, क, अ, र, ई, पौधा, प, औ, ध, आ। पाठ में हमने क्या सीखा जानिए। वर्ण bhasha की सबसे छोटी इकाई है जिसके टुकड़े नहीं हो सकते। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। स्वरों की संख्या 11 होती है। स्वरों का उच्चारण बिना किसी वर्ण की सहायता के किया जाता है। व्यंजनों की संख्या 33 होती है।
व्यंजनों का उच्चारण करने के लिए स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है।
स्पर्श व्यंजनों की संख्या 25 होती है।
अनुस्वार और अनुनासिक को अयोगवाह भी कहते हैं, जैसे बंद, बांध आदि।
र, रेफ और पदेन होते हैं, जैसे कर्म, क्रम आदि।
शब्दों के स्वरों एवं व्यंजनों को अलग अलग करना वर्ण विच्छेद कहलाता है। जैसे मछली, म, अ, छ, अ, ल, ई।
कंठस्थ करो। 11 स्वर और 33 व्यंजन मिलजुल करते bhasha का रंजन।